इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे CITES मतलब कि convention on international trade in endangered species of wild flora and fauna, जिसको कि हम लोग प्यार से CITES भी बोलते हैं, CITES, ठीक है। ये वीडियो करीबन 10 मिनट का होने वाला है एंड अगर ये वीडियो आप पूरा देखो तो CITES के बारे में आपको काफ़ी कुछ जानकारी हो जाएगा एंड मोटा मोटी हर चीज़ जानकारी हो जाएगा, ठीक है। तो CITES जो है नाम से समझ में आ रहा है कि मल्टीलेटरल ट्रीटी है, बहुत सारे देशों का मिला हुआ, और ये क्या करता है, इंडेंजर्ड जितने भी प्लांट्स और एनिमल्स हैं, जितने भी जानवर और प्लांट्स हैं जो कि खतरे का सामना कर रहे हैं, उसको प्रोटेक्ट करने का ये बात करता है। कब साइन किया गया था? 1973 को। कहाँ पर साइन किया गया था? जेनेवा, स्विट्ज़रलैंड में। कब से इफेक्टिव है? 1975 से। क्या कंडीशन था इसको इफेक्टिव होने में? कम से कम 10 मेंबर स्टेट इसको रेटिफाई करता, कम से कम 10 देश इसको रेटिफाई करता, वो हो चुका है। अभी कितना पार्टी है इसमें? 184 पार्टी है। इसका जितना भी जानकारी वगैरह वो कहाँ पर डिपॉजिट होता है? तो स्विस कॉन्फेडरेंस, मतलब कि जो गवर्नमेंट ऑफ स्विट्ज़रलैंड है वहाँ पर, ठीक है। कौन कौन सा लैंग्वेज इसमें यूज़ हो रहा है? इंग्लिश, फ्रेंच और स्पेनिश नॉर्मली इसका ऑफिशियल लैंग्वेज है, ठीक है। तो CITES का मेन काम क्या है कि वो देखता है जितना भी इंटरनेशनल ट्रेड हो रहा है ना, जो कि वाइल्ड एनिमल्स और प्लांट में है, जिसके कारण वो जो जानवर है वो ख़त्म हो रहा है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं हम लोगों के पहले बहुत सारा हमारे पास, हमारे पास बहुत सारा पहले एलिफेंट था, ठीक है, बहुत सारा हमारे पास एलिफेंट था, लेकिन फिर हम लोग क्या किए, एलिफेंट का जितना भी उसका दांत है उसका हम लोग व्यापार करने लगे। उसके कारण क्या हुआ, एलिफेंट को मारा जाने लगा, ठीक है, उसको बोलते हैं हम लोग पोचिंग, ठीक है। तो इसके कारण एलिफेंट का क्या हुआ, जनसंख्या घट गया। तो अब जो है वो आ, मान लेते हैं कि कल जा कर के एलिफेंट ऐसा आ गया कि 15-20 एलिफेंट ही मात्र बचा, ठीक है। या फिर हम लोग राइनासोरस को देखते हैं, राइनासोरस एकदम ख़त्म होने वाला है। तो इन सबको बचाने के लिए कि हम लोग इतना ज़्यादा व्यापार ना कर लें कि पूरा जान मतलब जो जानवर है ख़त्म ही हो जाए, तो इसके लिए CITES का एक तरह से इम्प्लीमेंट किया गया, ठीक है। CITES जो है वो एक सबसे वन ऑफ द सबसे बड़ा और एक तरह से बहुत पुराना कंजर्वेशन और सस्टेनेबल यूज़ एग्रीमेंट है, ठीक है। जितना भी इसका मेंबर स्टेट है वो अपने मन से उसमें आएगा, मिलेगा और उसके साथ में काम करेगा, ठीक है। और जो CITES है वो हर पार्टीज़ पर लीगली बाइंडिंग है, मतलब कि कानूनी तौर पर वो उस पर बाइंडिंग है, ठीक है। लेकिन जो CITES है वो किसी भी देश का जो नेशनल कानून है, जो उसका राष्ट्रीय कानून है, उस पर वो आ, उसका जगह नहीं लेता। फॉर एग्जांपल इंडिया में बहुत सारा कानून है जिसके कारण कि जो शेर है या फिर जो राइनासोरस है उसका व्यापार बंद है, ठीक है। तो इसका ये मतलब नहीं CITES आ गया तो भारत का कानून जो है वो काम करना बंद कर देगा, ऐसा मतलब इसका बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो CITES का क्या काम है? तो CITES क्या करता है ना कि एक तरह का फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है जिसे जिसके जिसमें कि हर तरह का जो पार्टी है, जितना भी नेशन वगैरह है, वो उस पर चल के उसके साथ में मिलके काम कर सके और अपने जो अपना जो उसका जानवर है उसको बचा सके, जानवर या पेड़ पौधा उसको बचा सके, ठीक है।
जो इसका फंडिंग है, मतलब जो इसका पैसा आता है इसको काम करने के लिए, वो कहाँ से आता है? तो वो हर पार्टी का कंट्रीब्यूशन रहता है, हर देश कुछ कुछ पैसा इसको देता है जिसके कारण कि ये काम कर सकता है, ठीक है। और अब इसका काम क्या क्या है, वही रिसर्च करना है। रिसर्च करने के साथ जो उसका आदमी लोग है, फॉर एग्जांपल उसका जो एम्प्लॉई है उसको ट्रेन करना है। फिर अब जैसे कि इसके पास एक प्रोग्राम है monitoring of illegal killing of elephants, MIKE, तो माइक को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो पैसा लगता है, ये सब के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको बाहर से किसी कंट्रीज़ को बोलना पड़ेगा कि आप प्लीज़ डोनेट कर दो। जैसे कि यूरोपियन यूनियन हुआ या यूएसए हो गया, जो अमीर अमीर कंट्रीज़ है वो उसको डोनेट आराम से कर सकता है, ठीक है। इंडिया भी कर सकता है डोनेट। तो अब मान लेते हैं कि कोई आ, कोई जो नेशन है जैसे इंडिया, वो CITES को रेटिफाई कर दिया, अब तो साइट उसके साइट को मानना पड़ेगा भारत को। अब कोई ऐसा जानवर है जो कि भारत में इलीगल है उसको ट्रेड करना, अब वो भारत से ट्रेड हो रहा है, तो क्या होगा? तो क्या होगा ना कि CITES के पास एक तरह का कोई ऐसा नहीं है कि वो उस पर पेनल्टी वगैरह लगा दे, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ है ना कि CITES क्या करेगा, सबसे पहले उसका जो सेक्रेटरिएट है उसके पास क्या होगा, जैसे इंडिया और बांग्लादेश जो दो नेशंस है वो CITES को रेटिफाई कर दिया। अब इंडिया में इलीगल ट्रेड चल रहा है, बांग्लादेश जो है वो वहाँ पर जाकर के अपील कर दिया। तो सेक्रेटरिएट क्या करेगा, सबसे पहले जितना भी पार्टी है उसको इन्फॉर्म करेगा कि देखिए ऐसा ऐसा बात है, यहाँ पर कुछ कुछ इलीगल ट्रेड चल रहा है, ठीक है। फिर सेक्रेटरिएट जिस पार्टी को, मतलब कि इंडिया को, इंडिया को टाइम देगा कि आप अपना जो एलिगेशन आप पे लगा है उस पर आप रिस्पॉन्ड करिए, ठीक है। और साथ ही साथ टेक्निकल असिस्टेंट भी दे देगा कि आगे इस तरह नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद भारत जो है वो CITES का धन्यवाद करेगा और बोलेगा कि ठीक है, हम आगे से ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है। और अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर क्या क्या ले, क्या क्या डिसीजंस लिया जा सकता है CITES के द्वारा। तो सबसे पहले जो सेक्रेटरिएट है वो एक तरह से हर आदमी से परमिट लेगा कि हाँ ठीक है, ये व्यक्ति जो है, ये जो इंडिया है यहाँ पर इलीगल ट्रेड चल रहा है, ठीक है। उसके बाद सेक्रेटरिएट से उसका जो कोऑपरेशन था, मतलब इंडिया और सेक्रेटरिएट में जो टेक्निकल असिस्टेंट था, जो इंडिया पैसा दे रही थी सेक्रेटरिएट को, ये सब कट जाएगा, ठीक है। फिर एक सस्पेंस किया जाए, उसको सस्पेंड कर दिया जाएगा। फिर एक फॉर्मल वार्निंग दिया जाएगा इंडिया को। फिर जो सेक्रेटरिएट है वो इंडिया आएगा, इंडिया में आने के बाद फिर उसका विजिट करेगा कि हाँ हाँ ऐसा ऐसा कांड हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। फिर फिर इंडिया के साथ क्या करेगा, जितना भी पार्टीज़ है CITES का उसको बोला जाएगा कि इसको हमारे जितना भी ट्रीटी है इससे बाहर निकालो, ठीक है। उसके बाद जो पार्टीज़ है वो देखेगी कि हाँ इंडिया को बाहर निकालना चाहिए या फिर उसके साथ में कोऑपरेट करना चाहिए और इंडिया का सहायता करना चाहिए, ठीक है। अब बायलैटरल सैंक्शन ऐसा हो चुका है जैसा कि यूएसए जो है वो आ, किसके जापान पे कर चुका है ये चीज़, ठीक है। और मोटा मोटी तौर पे करीबन पाँच हज़ार जो जानवर है, पाँच हज़ार species ऑफ जानवर, जैसे कछुआ हो गया आपका, शेर वगैरह हो गया, ठीक है, तो पाँच हज़ार species ऑफ जानवर और उनतीस हज़ार तरीका का प्लांट जो है वो CITES के साथ में प्रोटेक्टेड है, क्योंकि इसका ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो गया है, ठीक है। और जितने भी इसका, जितना भी प्रोटेक्टेड species है CITES के अंदर, वो तीन लिस्ट में होता है, अपेंडिक्स वन, टू और थ्री। तो अब हम लोग जानते हैं अपेंडिक्स वन, टू और थ्री के बारे में। और अपेंडिक्स वन, टू और थ्री को कौन, जैसे कि कोई species को अगर अपेंडिक्स वन में डालना है या टू में डालना है या थ्री में डालना है तो वह कैसे होगा, तो वो COP के तहत होगा। Conference of Party जो है उस पर डिक्लेयर करेगी कि हाँ इस जानवर को हमको अपेंडिक्स वन में डालना चाहिए या अपेंडिक्स टू में या अपेंडिक्स थ्री में, ठीक है। तो अपेंडिक्स वन में करीबन अभी बारह सौ species है, ठीक है। और ये species जो है एक्सटिंक्शन के, एक्सटिंक्शन से ये थ्रेटेंड है। फॉर एग्जांपल एक जानवर है जिसका नाम है, एक जानवर है जिसका नाम इंडियन बस्टर्ड, ठीक है। तो वो कहाँ पे रहता है, वो राजस्थान में रहता है। करीबन उसके पास अभी लगभग पचास जानवर बस वो बचा, तो अगर उसको हम, हम लोग मार देंगे तो क्या होगा, वो ख़त्म हो जाएगा। तो ऐसे जानवर करीबन बारह सौ है CITES में, जिसका कि ट्रेड जो है वो, आ, ट्रेड जो है उसको उस पर एक तरह से पूरा पूरी रोक है, ठीक है। और, और अगर कुछ ज़रूरी काम हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हाँ इसको, इस जानवर को ट्रेड करना ही है, तो क्या होगा, जिस भी देश से ट्रेड होना है वहाँ का साइंटिफिक अथॉरिटी एक तरह से वहाँ पर पूरा अच्छा से उसको देखेगा, करेगा और फिर ये बताएगी कि हाँ इस जानवर का ट्रेड करने से हमारे जितने भी वाइल्ड पॉपुलेशन है उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और ऐसा जानवर को ट्रेड करने से एक्सपोर्ट और इंपोर्ट परमिशन चाहिए। जैसे एग्जांपल के तौर पर लियोपर्ड्स हो गया या जानवर या अपना चीता हो गया, ठीक है, या जगुआर हो गया, टाइगर हो गया, एशियाटिक लायन हो गया, इन सब चीज़ों का अपेंडिक्स वन में डाला गया है। अपेंडिक्स टू में कितना है, इक्कीस हज़ार species है। और ये ऐसा species है जिसका कि ट्रेड एक तरह से परमिटेबल है, बट ऐसा है कि ये ख़त्म नहीं होगा। अगर इसको ट्रेड करेंगे हम लोग तो ये तुरंत तुरंत ख़त्म नहीं हो जाएगा, ठीक है। और अगर और अगर इसको हम लोग रोकेंगे नहीं तो ये ख़त्म हो जाएगा, ऐसा कहानी है। मतलब अगर इसको रोके नहीं, छोड़ दिए तो ये ख़त्म हो जाएगा, और अगर इसको रोक दिए तो ये भी नहीं है कि ये तुरंत ही ख़त्म हो जाएगा, मतलब ये बीच बीच वाला है, ठीक है। तो बीच बीच वाला है, इसमें क्या होता है, इंपोर्ट परमिट चाहिए, मतलब जो भी देश को खरीद रहा है उसको इंपोर्ट परमिट चाहिए कि हाँ हम इस देश से ले रहे हैं और इस देश में काफ़ी मात्रा में ये है, ठीक है। और जो एक्सपोर्टिंग पार्टी है वो क्या करेगा, एक्सपोर्ट परमिट जो है वो साइट से लेगा। एग्जाम्पल के तौर पर जो अपना महोगनी हो गया, ठीक है, एक पेड़ है महोगनी, फिर जेब्रा हो गया, फिर अमेरिकन ब्लैक बियर हो गया, ग्रेट वाइट शार्क हो गया, तो इसको अभी हम लोग हंट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इसको एकदम से नहीं हंट कर सकते हैं। अपेंडिक्स थ्री में करीबन वन सेवेंटी species है, वन सेवेंटी तरह का जीव जंतु है जो कि कोई एक कंट्री CITES को बोला कि देखो भाई हमारे देश में ये बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, तो हम लोग इस पे चाहते हैं कि ये यहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट ना हो और इसका कोई भी ट्रेड ना हो, इसी कारण कि ये बच सके, ठीक है। तो ऐसे Appendix 3 में आता है और वो CITES से फिर क्या करता है, ए, मतलब कि मदद माँगता है कि आप भी हमारा मदद कर दो। जैसे कि कोस्टा रिका का एक है टू टोड स्लॉथ, या फिर अफ्रीकन साइवेट बोत्सवाना के द्वारा किया गया था, या फिर यूएसए के द्वारा एलिगेटर स्नैपिंग टर्टल किया गया था। अब आते हैं हम लोग annex A B C D. तो ए बी सी डी कुछ नहीं है, जैसे कि यूरोपियन यूनियन जो है वो annex A B C use करता है, ए बी सी डी जो हमारा अपेंडिक्स 1 2 3 था वैसा ही यूरोपियन यूनियन का ए बी सी डी है, ठीक है। और डी जो है, डी में वैसा जानवर को रखा जाता है जो कि मॉनिटरिंग लिस्ट में है, ठीक है। तो ये था अपना CITES और ये था अपना अपेंडिक्स 1 2 3 CITES का। एंड आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा एंड आई होप कि CITES के बारे में आपको काफ़ी अच्छे तरीके से इसको समझ गए। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, कुछ भी पूछना बताना है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much.